नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 23 जनवरी का दिन आप सभी को याद होगा जब बिहार के पूर्व सीएम कर्पूरी ठाकुर को मोदी सरकार ने Bharat Ratna देने का ऐलान किया था। मोदी सरकार की इस घोषणा के बाद बिहार की पूरी सियासी फिजा बदल गई थी। सीएम नीतीश कुमार का मन डोल गया था और वो महागठबंधन से नाता तोड़कर बीजेपी संग रिश्ता जोड़कर NDA में शामिल हो गए और इंडी गठबंधन की जड़ ही हिल गई थी। अब मोदी सरकार ने एक बार फिर से बड़ा फैसला लिया है। उत्तर प्रदेश के पूर्व प्रधानमंत्री Chaudhary Charan Singh को Bharat Ratna से सम्मानित करने का ऐलान किया गया है, जिसके बाद चर्चा जोरों पर है कि जयंत चौधरी NDA खेमे में शामिल होंगे। डील फाइनल हो चुकी है और अब बस बारी ऑफिशियल अनाउंसमेंट की है। वैसे आज जब जयंत चौधरी मीडिया के सामने आए, उनसे बीजेपी के साथ हाथ मिलाने को लेकर सवाल पूछा गया तो जयंत चौधरी ने कहा, अब मैं किस मुंह से इनकार करूं। साथ ही उधर इंडी गठबंधन को बड़ा झटका देने की तैयारी में है केजरीवाल। एक बड़ी मीटिंग 13 तारीख को बुलाई गई है। तो आज आपको यही सारी अपडेट देंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
जयंत चौधरी आज जिस तरह से पीएम मोदी की तारीफ कर रहे थे, कह रहे थे दिल जीत लिया, क्या बस ऑफिशियल अनाउंसमेंट होना बाकी है, NDA में जा रहे हैं?
देखिए, हमने तीन दिन पहले ही ब्रेकिंग न्यूज किया था और ये बताया था कि डील हैज बीन डन, और उसके बाद से अखिलेश यादव, उनकी पत्नी शिवपाल यादव मिन्नतें कर रहे थे, गिड़गिड़ा रहे थे कि किसानों के मुद्दों को लेकर जयंत चौधरी कभी भी इस तरह का फैसला नहीं लेंगे। लेकिन ये फैसला ऐसा हुआ, यह आंदोलन जीवियों को भी भारी पड़ गया, कांग्रेस को भी, और अखिलेश यादव का तो फेस ही खत्म हो गया। वो जो फन्ने खां बन रहे थे, पीडीए पीडीए कर रहे थे, उनकी जमीन खिसक गई पैर के नीचे से। दो सीट पे आप कहां साथ दे रहे थे और ये खुशी खुशी दो जगह पे लड़ने को तैयार हो गए, बागपत और मथुरा। एक लीडर को आप यूपी में मंत्री भी बना रहे हो, एक राज्यसभा भी भेज रहे हो और एक लेजिस्लेटिव काउंसिल में भी। डील इस तरह से होता है, पैकेज के साथ, भाषणबाजी करने से नहीं होता कि तुम लिस्ट दो, हमको लिस्ट दो, वहां कौन लड़ेगा, मेरा आदमी लड़ेगा, तुम्हारा सिंबल होगा, तुम्हारा आदमी लड़ेगा, मेरा सिंबल होगा।
ये बच्चे खिलवाड़ कर रहे थे। प्रधानमंत्री मोदी ने चैंपियन की तरह जो है मास्टर स्ट्रोक मार दिया। अब ये जो फैसला हुआ है, राजीव आगे बताएंगे, लेकिन इसके बारे में सोचते हुए मुझे एक आदमी का चेहरा याद आ रहा है। वो किसान आंदोलन के बहुत बड़े लीडर, हाँ, अब क्या करेंगे? हाँ, पहलवानी कर रहे थे, ट्रैक्टर बक्कल उतार देंगे, यही कहते थे ना, बक्कल उतार देंगे। उनकी बक्कल भी उतर गई। ये होता है राजनीति, जब आप एक स्ट्रोक में कई सारे दुश्मनों को एक साथ खत्म कर सकते हो। Chaudhary Charan Singh के ऊपर कांग्रेस पार्टी वाले तो मुंह नहीं खोल सकते। दौड़ा दौड़ा करके, पीट पीट करके बोट क्लब से कांग्रेस की सरकार ने भगाया था उनको। ये तो पता नहीं जयंत चौधरी की क्या मजबूरी थी, अब इनका फिर अब चल पड़ा। अब देखिए कि ये जो इंडी गठबंधन वो कहां रह गया। बिहार भी खत्म, यूपी भी खत्म, हर जगह ये खत्म होते चले जा रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी नए नए दोस्तों के साथ, नई पार्टियों के साथ वो अपने गठबंधन को बड़ा बना रहे हैं।
तो विपक्ष की राजनीति पर पीएम मोदी का ये फैसला कितना बड़ा झटका होगा?
देखिए, जिस तरीके से विपक्ष हम बोलते हैं, अब तो लगता है विपक्ष में सिर्फ कांग्रेस अलग तरीके से अपनी राजनीति कर रही है।
जी,
सारे लोगों ने लगभग मन बना लिया है कि कांग्रेस का साथ छोड़ना है। छोटी मोटी पार्टियां जो एक दो जिलों में रहती है, वो पार्टियां हैं सिर्फ कांग्रेस के साथ है और उसी को लेकर ये इंडी अलायंस बनाकर चलेंगे। क्योंकि एक तरफ बात हो रही है इंडी अलायंस को बनाए रखने की और दूसरी तरफ देखिए NDA में शामिल होने की होड़ लगी हुई है। एक एक स्टेट से दो दो पार्टियां हैं जो आ रही है कि नहीं नहीं मेरे साथ कर लो, मेरे साथ कर लो। जैसे आंध्र प्रदेश में एक तरफ चंद्रबाबू नायडू भी दिल्ली आ रहे हैं, दूसरे तरफ जगन मोहन रेड्डी भी कह रहे हैं भाई हमारे साथ भी विचार कीजिए, पीएम मोदी से मुलाकात कर रहे हैं।
जी, पीएम मोदी से मुलाकात भी की है।
तो ये भारतीय जनता पार्टी पीएम मोदी की ताकत है। और दूसरे तरफ ये लोग गिड़गिड़ा रहे हैं क्या जबरदस्ती की विचारधारा की बात करके। जयंत चौधरी अगर किसानों के मुद्दे को समझते हैं, ये कांग्रेस ने या समाजवादी पार्टी ने किसानों के लिए क्या कर दिया? ये बहुत कोशिश किए अखिलेश यादव कि हम 2012 को भुला दें, जाटों को अपने साथ कर लें। जयंत चौधरी ने देख लिया कि ये 2022 के विधानसभा चुनाव में कितने जाटों ने उनको वोट दिया और अखिलेश यादव को पश्चिम उत्तर प्रदेश में कितना समर्थन मिला। उसमें भी जो सर्वे आया उसमें भी 80% से ज्यादा भारतीय जनता पार्टी के साथ थे। तो फिर किस आधार पर ये मान कर चलें कि जयंत चौधरी ये लंबे समय तक सिर्फ उसी तरीके से सैक्रिफाइस करते रहेंगे जैसे राहुल गांधी के ऊपर दबाव बनाया जाता है, हर जगह कांग्रेस को सैक्रिफाइस करने के लिए मजबूर करो, यही राजनीति चल रही है। तो इसलिए जयंत चौधरी तो अब जाएंगे ही। और पीएम मोदी ने जो फैसले लिए हैं, जिस तरीके से फैसले लिए हैं, ये सिर्फ पॉलिटिकल नहीं है बल्कि देश के लिए भी है, हित में है। आप हर जगह से मांग चल रही है, कांग्रेस ने सबको दबा के रखा था। जिस कांग्रेस पार्टी की सरकार अपने नेताओं को भारत रत्न देते रहो, दूसरे लोगों को इग्नोर करते रहो, उस पूरे व्यवस्था को बदल दिया है जिसके बारे में लोग सोच नहीं पाते थे कि इनको दिया जाएगा, उन लोगों को भी दिया जा रहा है। ये किसान किसान की बात करते हैं, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट की बात करते हैं, स्वामीनाथन को दरकिनार करके रखे हुए थे, अब भारत रत्न मिल गया। तो ये बड़ी वजह है कि आजकल जितने भी अपोजिशन पार्टियां हैं सब कोशिश कर रही है भारतीय जनता पार्टी के साथ अलायंस हो जाए तो हम कर लें, दो तीन को छोड़कर, क्योंकि इन लोगों को पता है, कांग्रेसियों को या फिर केजरीवाल जैसे लोगों को, कि हम कितना भी कोशिश कर लें हमारी कोशिश कामयाब नहीं होगी। लेकिन जितने के साथ दरवाजा खुला है वो कोशिश कर रहे हैं कि हम NDA में शामिल हो जाए, चाहे अकाली दल हो, जयंत चौधरी की पार्टी हो, टीडीपी हो। चंद्रबाबू नायडू भी तो नाराज होकर ही गए थे, आज आ रहे हैं बार बार दरवाजे पर कि भाई हमारे साथ गठबंधन कर लो। तो स्थितियां बदल चुकी है और लोग ये समझ चुके हैं कि इन लोगों को, जो विपक्ष में बैठे हुए लोग हैं, इन लोगों को देश से मतलब नहीं है, बस मतलब सत्ता से है, गद्दी से है। तो सत्ता और गद्दी के लोभ में आज जो बातें कर रहा है वो कल बदलेगा, परसों बदलेगा। तो अब कई सालों तक पछताते रहे, अब कितने दिन तक पछताएंगे? लगातार दो, इन लोगों को मजबूत करो, मोदी को मजबूत करोगे, देश मजबूत होगा ही होगा।
मतलब NDA का कुनबा जो है वो मजबूत होता जा रहा है, पर विपक्ष का कुनबा तो घटता जा रहा है। केजरीवाल ने एक बड़ी मीटिंग बुलाई है, क्या उस दिन कुछ बड़ा फैसला लेंगे?
देखिए, फैसला तो वो ले चुके, असम में उम्मीदवार खड़ा कर दिया, अभी तीन दिन बाकी है। और मेरा अपना आकलन है कि अभी गुजरात में और भी एक तो उन्होंने घोषणा कर दी है, और भी घोषणा करेंगे, गोवा में भी घोषणा करेंगे, कर्नाटक में भी करेंगे, जहां जहां उनको मौका मिलेगा हर जगह वो उम्मीदवारों की घोषणा करेंगे। सवाल यह है किस लिए? ये कांग्रेस पार्टी को तो सारे लोग ये समझ रहे हैं कि ये जो है लंगड़ा घोड़ा है, स्टेपनी है, उसी तरीके से ट्रीट किया जा रहा है। ये राहुल गांधी अपनी राजनीति की वजह से कांग्रेस पार्टी की ऐसी दुर्दशा करवा रहे हैं। असम के अंदर तो कांग्रेस पार्टी है, आम आदमी पार्टी का तो कुछ नहीं है। अभी वो भारत जोड़ो न्याय यात्रा करके निकले हैं, दिल्ली में तुम सीट शेयरिंग की बात कर रहे हो, तुम्हारे टेरिटरी में जाकर के उसने उम्मीदवार खड़े कर दिए। क्यों? क्योंकि केजरीवाल हिंदुस्तान की राजनीति का नटवरलाल है। क्या लग रहा है वो चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार खड़े कर रहा है ना? वो दरअसल सत्रह तारीख की तैयारी में जुटा हुआ है। वो जहां तहां इस तरह के लोग, पॉपुलर लोग, जो एनजीओ से जुड़े हुए, जो भीड़ इकट्ठा करने वाले लोग हैं, सबको वो टिकट देगा, जीतेगा नहीं, लेकिन वो अपने पर्सनालिटी कल्ट को बचाने के लिए कि केजरीवाल को जेल में डाला गया, जेल तो जाना तय है कि जेल में डाला गया, पूरे देश में बवाल मच गया। This is his sole purpose. अगर ईडी कल गिरफ्तार कर लेती है, चार पांच लोग जो है वो प्रोटेस्ट करते हैं, कुछ दिल्ली में कुछ होता है, पूरे देश में कुछ नहीं हो पाता, तो फिर कैसा ये नेशनल लीडर है?
तो उम्मीदवारों को इकट्ठा कर रहे हैं, उम्मीदवारों के नामों की घोषणा की जा रही है या प्रदर्शन करने वाले लोगों को ढूंढा
प्रदर्शनकारियों को इकट्ठा करने की ये तरीका, ये तरीका इसने अपनाया है। ये आम आदमी पार्टी कुछ नहीं है, ये केजरीवाल का इन्फ्लेटेड ईगो है जो इस संगठन को आगे चलाता है।
जी, तो क्या तैयारी है सर केजरीवाल की?
देखिए, केजरीवाल जिसने, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा, ये बहुत सही बात है, क्योंकि जैसे ही असम में उम्मीदवारों की घोषणा होती है वहां से एक बयान आता है और वो बयान में कहा जाता है कि देखिए केजरीवाल को जो ईडी का समन भेजा गया है वो बिल्कुल गलत है, इसे वापस लेना चाहिए। ये बयान कैसे आ जाता है? क्योंकि ये पॉलिटिक्स है और पॉलिटिक्स को बड़ी गंभीर तरीके से आज जो डॉक्टर साहब ने कहा है कि ये घूम घूम कर प्रदर्शनकारियों को इकट्ठा कर रहा है कि जरूरत पड़ेगी तो कैसे असम में, कैसे गोवा में, कैसे हरियाणा में, कैसे उन राज्यों में जहां पर हमारे पास कुछ लीडर हैं लेकिन आक्रामक लीडर नहीं है, जब उसे प्रलोभन नहीं देंगे तो फिर हमारे साथ जुड़े कैसे रहेगा। तो ये चालाकी तो है, लेकिन दुर्भाग्य कांग्रेस के लिए है कि असम में सबसे ज्यादा समय नॉर्थ ईस्ट में जो राहुल गांधी की यात्रा थी उसमें सबसे ज्यादा समय असम में दिया, सबसे ज्यादा विवाद असम में पैदा किया, और जिस सोनितपुर से केजरीवाल ने कैंडिडेट खड़ा किया है वहां पर राहुल गांधी के काफिले पर हमला हुआ था। ये इन लोगों ने आरोप लगाया। जयराम रमेश की गाड़ी के शीशे तोड़े गए, कांच तोड़े गए। ये सारे आरोप कांग्रेसियों की है। जहां जहां पर विवाद पैदा हुआ, मतलब समझ लीजिए कि वहां पर राहुल गांधी चाहते थे कि विवाद हो, उस क्षेत्र में अपनी उपस्थिति दर्ज करना चाहते थे। गुवाहाटी के दरवाजे पर पहुंचे, विवाद पैदा हुआ, शहर में घुसने नहीं दिया गया, केस दर्ज हुआ, बैरिकेडिंग तोड़ दिए। अब उस जगह पर गुवाहाटी में, डिब्रूगढ़ में, सोनितपुर में आम आदमी पार्टी है जो उम्मीदवार खड़ा कर रही है। ये सोचने वाली बात है कांग्रेस के लिए कि जिस तरीके से हर पार्टी, अरविंद केजरीवाल जैसी पार्टी, एच के जैसे लोग ये बार बार कहते हैं कांग्रेस थका चुकी है, बातचीत बातचीत, कोई फाइनल डिसीजन नहीं हो रहा है तो हम अपना रास्ता पर चलें। कांग्रेस को ये सोचना चाहिए कि इन लोगों की औकात हम कैसे बताएं, लेकिन राहुल गांधी में शायद क्षमता नहीं है, कांग्रेस डरी हुई है, तो इन लोगों को लगता है कि जो मिल सके, ममता बनर्जी गालियां दी जा रही है, प्रवासी पक्षी तक बोल दी, कोयल की तुलना कर दी राहुल गांधी से, कू कू करते हुए आते हैं ये चुनाव के समय में, फिर भी ममता बनर्जी के साथ गठबंधन है अभी भी। तो ये घोर बेइज्जत होकर भी इन लोगों के साथ बैठे हुए कांग्रेस पार्टी के नेताओं को सोचना चाहिए कि अगर पार्टी ही नहीं बचेगी तो ये राज्यसभा में बैठे हुए लोग करेंगे क्या।
जी बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो जयंत चौधरी एनडीए के साथ आ रहे हैं, एनडीए का कुनबा बढ़ता जा रहा है और विपक्ष टूटता जा रहा है। केजरीवाल भी कांग्रेस पार्टी को झटके पे झटके दे रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने असम की तीन लोकसभा सीटों पर उम्मीदवारों के नाम की घोषणा कर दी है, तो वहीं आम आदमी पार्टी ने तेरह फरवरी को पीएसी की मीटिंग बुलाई है। इस बैठक में गोवा, हरियाणा और गुजरात की लोकसभा सीटों के लिए उम्मीदवारों का फैसला किया जाएगा। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।